हेलो गाइस, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? तो होप आप सब बढ़िया होंगे हमारी तरह। तो आपका स्वागत है मेरे YouTube channel DJ films पर दोस्तों। फिर अभी बज रहे हैं सुबह के 4:30 और पापा और मैं निकल चुके हैं सुबह वॉकिंग करने के लिए। पापा तो रोज आते हैं वॉक करने के लिए, पर आज मैं पहली बार आया हूँ, तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना आपको भी दिखा दूँ दोस्तों। तो फिर अभी यहाँ पे बहुत बढ़िया माहौल है दोस्तों, सुबह की ठंडी ठंडी हवा आ रही है यहाँ पे। तो फिर यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग अभी वॉकिंग के लिए आए, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। तो फिर अभी हम भी ज़रा वॉक करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं दोस्तों आगे।
2 hours later.
दोस्तों तो अभी मैं अपने घर पे आ चुका हूँ। तो फिर अभी बज रहे हैं सुबह के 7 और मैं अभी जिम जाने के लिए तैयार हुआ हूँ। तो फिर अभी कुछ टाइम पहले मैंने जिम ज्वाइन कर रखा है। तो फिर दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर मेरे चैनल dj films को जाके जरूर सब्सक्राइब करिए दोस्तों। और फिर मेरे को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करिए, दिवाकर_जोशी और दिवाकर जोशी फिटनेस दोस्तों। तो फिर अभी मैं जिम जा रहा हूँ, तो फिर मेरे को अभी जिम में एक्सरसाइज करनी है चेस्ट और ट्राइसेप्स की। तो फिर जाते हैं जिम में और फिर एक्सरसाइज करते हैं, उसके बाद आपसे मिलता हूँ दोस्तों। दोस्तों मैं अभी जिम के बाहर आ चुका हूँ और अभी मेरी एक्सरसाइज पूरी हो गई है। आज मैंने जिम में चेस्ट और ट्राइसेप्स की एक्सरसाइज करी तो फिर बहुत ज़्यादा थकान लग गई है। तो फिर अभी जाते हैं घर को, उसके बाद नहाते हैं धोते हैं, उसके बाद ज़रा सा डाइट लेते हैं, उसके बाद आपसे मिलते हैं दोस्तों। तो फिर अभी चलते हैं घर को। यहाँ पे काली भी आ गई, तो फिर काली को भी अंदर ले आते हैं। चलो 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 चलो। दोस्तों तो मैं अभी जिम से अपने घर पे आ चुका हूँ। तो फिर अभी शायद हमारा गौलापार जाने का प्लान है, क्योंकि मम्मी ने बोला कि आज वहाँ पे श्राद्ध है, तो फिर अभी जाकर आते हैं। तो फिर उससे पहले मैं भी नहाता हूँ, उसके बाद डाइट लूँगा, उसके बाद नाश्ता करूँगा, फिर उसके बाद चलते हैं गौलापार को। तो फिर दोस्तों अभी मैं आपसे मिलता हूँ नहा के। नहा लिया दोस्तों अभी मैंने, तो फिर अभी कपड़े वपड़े पहनते हैं और फिर चलते हैं सीधे गौलापार को। दोस्तों मैं, मम्मी और बहन अभी तैयार हो चुके हैं गौलापार जाने के लिए। तो फिर अभी बाहर से बहुत बढ़िया मौसम हो रहा है, बारिश आ रही है अभी। तो फिर हम लोग अभी जा रहे हैं कार से, तो फिर अभी चलते हैं और कार में बैठते हैं और फिर अभी आपको दिखाते हैं आगे। बहुत बढ़िया मौसम हो रहा है दोस्तों आज, ये देखिए अभी भी बारिश रुकी है। तो फिर बैठते हैं और चलते हैं सीधे।
यहाँ पे बहुत बढ़िया मौसम हो रहा है, जैसे कि आप लोग मेरे पीछे देख सकते हैं कि हर जगह आपको खेत ही खेत दिखेंगे। यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा हरियाली है। तो फिर अभी हमने सराद का भात खा लिया है, उसके बाद अभी मम्मी अंदर बैठी है, ज़रा सा बात कर रही है नानी लोग से। तो फिर अभी मैं आपको ज़रा सा गौलापार घुमाता हूँ। तो फिर जो मेरा छोटा मामा है तो फिर वो और मैं भी जा रहे हैं, स्कूटी से जा रहे हैं। तो फिर आपको दिखाते हैं यहाँ का लोकल मार्केट। तो फिर दोस्तों अभी हम लोग चल रहे हैं स्कूटी से और फिर अभी आपको दिखाते हैं आगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ अपना नैनीहाल का एक छोटा सा आपको टूर दूंगा कि यहाँ पे क्या है और कैसे। तो फिर दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं आगे से, जहाँ पे ये देखिए आपको यहाँ पे ट्रक दिखाई दे रहा होगा, यह है मेन रोड। तो फिर यहाँ से ये रास्ता आता है सीधे नाना जी लोग के वहाँ पे। तो फिर यहाँ से आप अंदर को देखेंगे तो यहाँ पे हमारी कार खड़ी हुई है। और यहाँ पे देखिए आपको हर जगह देखिए आम के पेड़ और पपीते के पेड़ यहाँ पे दिखेंगे। और जो कि हम लोग बनाते हैं सब्जी, जो कि हमारी फेवरेट सब्जी है पिनालू की सब्जी, जिसको गाब भी बोलते हैं, तो ये रहा। और यहाँ पे देखिए एक से बढ़कर एक आपको फूल दिखेंगे। और यहाँ पे देखिए आम के पेड़ फिर से। कहाँ जा रहा है? हाँ देखिए, तो फिर अभी आपको दिखाते हैं और आगे नाना जी बैठे हुए हैं। नाना जी हेलो बोल दो।
Hello hello
hello. तो फिर यह है कटहल का पेड़ जो कि आप ये देख सकते हैं, और ये दो आम के पेड़ हैं। तो फिर अभी मैं जाता हूँ पीछे और आपको गाय दिखाता हूँ दोस्तों। यहाँ पे यह है हमारे साथ शिवांश सिब्बू।
हेलो,
किस चीज़ का पेड़ है? यह है अमरूद का पेड़। कहाँ चढ़ रहा है भाई? आजा पीछे आजा। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे हैं दो भैंस और यह है गाय का बच्चा,
अभी एक और है, दिखाऊं?
एक और है अंदर।
हाँ, एक और है, वहाँ इधर आओ, ये रहा छोटू, इधर इधर छोटू।
ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये है गायों का घर। गाय रहती है यहाँ पे रात को, गाय और भैंस दोनों रहते हैं यहाँ पे एक साथ।
ये तो हमारी है, इधर ना, ये सब हमारी।
हाँ अच्छा, जो आप ये बाहर से भैंस देख रहे हैं तो फिर भैंस रहती है यहाँ पे। इसको हमारे पहाड़ी में गोठ भी बोला जाता है, जहाँ पे गाय और भैंस रहते हैं।
और यह है मशीन काटने की, घास काटने की। दोस्तों देखिए यहाँ पे केले भी लगे हुए हैं और देखिए नानी आ रही है यहाँ से घास लाते हुए गायों के लिए।
तू भी नहीं खेलेगा। हाँ। सारा डाल देता है। क्या?
थक गया बेचारा, पसीना पसीना हो गया।
यहाँ कर देता।
चल फिर बाय बाय। हाँ? दोस्तों अभी हम लोग गौलापार से निकल चुके हैं और हमको गौलापार में बहुत ज़्यादा मज़ा आया। तो फिर हमने यहाँ पे खाना खाया और बहुत ज़्यादा घूमा और नाना नानी से बात कर रहे, इसलिए मैं ज़रा सा शूट नहीं कर पाया दोस्तों। तो फिर हम लोग जा रहे हैं अभी haldwani को, तो फिर अभी आपसे अपने घर पे पहुँच के मिलते हैं। दोस्तों मैं अभी गौलापार से haldwani की तरफ को जा रहा था, तो फिर रास्ते में एक इंटरनेशनल स्टेडियम आता है, तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना उसको आपको भी दिखाया जाए दोस्तों। तो फिर इसका उद्घाटन हुआ था 2015 में हुआ था शायद दोस्तों, 2015 या 2016 में हुआ था। तो फिर अभी आपको दिखाते हैं दोस्तों। दोस्तों तो मैं भी अपने घर पे आ चुका हूँ। तो फिर अभी इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं दोस्तों। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आया हो तो फिर मेरे चैनल dj films को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, और फिर बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मैं जैसे ही ब्लॉग डालूँ सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप मेरा ब्लॉग देखना मिस ना करें दोस्तों। तो फिर दोस्तों अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड गुड नाइट।